सभी और इशान को एक करने के लिए हुई शांतनू और इशा की एंट्री इशान हुआ शौक्त है सेरियल गुम्हे किसी की प्यार में आने वाले अपकॉमिंग एपिसोड काफित माकेदार और तुष्टवारे होने वाले हैं जहां पर एक तरफ इशान ने रिवा से शादी कर अने का फैसला कर लिया है तो अन्वी और चिनमे काफिता परिशान हो गए हैं क्योंकि सभी इशान को छोड़ करके हमेशा हमेशा के लिए बाहर जा रहे हैं पूने से और वहां कभी वापस लोड़ कर नहीं आएगी अब इशान ने भी सोच गिया है जैसे सभी कह रही है त साथ आगे बढ़ जाना चाहिए इसलिवा रिवा से कह देता है कि वहां बस दो दिन बाद ही उससे शादी कर रहा है और यहां पर रिवा की खुशी को कोई ठीकान नहीं रहता लेकिन चिनमे और अन्वी काफिता दुखी है इसलिए इशान को समझाने जाते हैं इशान बात को एक करने के लिए इशा मैम और शांतनो सर के एंट्री होने वाली बहुत जल्द भोसले हाउस में उन दोनों को देख कर वहां पर पहले तो राव साहब का साहब काफी ज्यादा उखड़ने वाले हैं लेकिन उनके उखड़ने से कुछ नहीं होता क्योंकि अब इशान के ज लाइफ में लेकर के आएगा और यहां पर यह फैसला सभी कभी होने वाला है क्योंकि इशा मैम सभी और इशान दोनों को समझाने वाली साथ साथ शांतनों शर्भी नों के साथ देते वे नजर आएंगे यहां पर अर्चने तो बहुत आए ने लेकिन वो दोनों यह सबसम लेने वाले हैं और इशान को रेलाइज होगा कि उन दोनों को ही अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए ना कि रिवा के साथ तो यहां पर इशान और सभी की शादी वहां फैक्स होते वे नजर आएगी और उन दोनों का रिष्टा यहां पर एक बाफ फिर से जुड़ भी होने तहह लेकिन यहां पर बड़ा धमाका होते भी नजर आएगा यानि कि भवर पार्टिल जेल से बाहर आ करके वहां पर बड़ा धमाका करने वाला है और यही से सभी और इशान की स्टोरी जो है वहां एक तरह से खत्म होते हुए नजर आएगी दोस्तों इसी तरक ए विदियों को लाइक करना ना भूलें